आप देख रहे हैं खबर भारत न्यूट सच्चाई का दरपण आते हैं जिसमें ग्राम पुर्वा टोला जोकी लांजी नगर परिशत से लगा हुआ है परन्तु विकास से कोसो दूर है चाहे बात सिख्चा की हो चाहे किसानों की हित की हो या फिर ग्रामों की स्वक्षता को लेकर हो जब समस्यां को लेकर जन प्रतिनिधी चाहे वह जन पत सदस्य हो या पंचात इस्तर कहो इन से पूछा जाता है तो इनके द्वारा सब्दों को गोल-गोल घुमा कर बताया जाता है और तो और सासकी अधिकारी कर्मचारियों की भी पूरी लापरवाही सामने नजर आती है जहां ग्राम पंचात खांडा फरी ग्राम सलंग टोला क के ग्रामिलनों को अती जरजर अवस्था वाली रोड पार करके ग्राम पंचात भवन जाना पड़ता है और उसी रोड से ग्राम बगडी के ग्रामिलनों को भी आना जाना पड़ता है जब इस विसाय में सचिव से पूछा गया तो सचिव ने सरल सब्दों में PWD का हवाला परे दिया जबकि उसकी आधी रोड पंचात के द्वारा ही बनाई गई थी पंचात चहती तो PWD से लेकर इस रोड को बना सकती थी परंतु जन प्रतीनिदी खुद बिना काम के वहाँ वाही लुटाते हैं और ग्राम की जनता इसका खामियाज भुगत्ती नजर आती है उच्छा के मामले में आप देखेंगे तो मेरा मानना है कि नभी प्रतिशत लोग यहां आपको साक्षर वेलेंगे और यही कारण है कि यहां का बच्चा जो है आज हाई टेक्निकल इंस्टिटूट या एजुकेशनल सेंटर में जो है आपको पाया जाएगा लेकिन आपको पारजन अपने फसल या उपारजन को बेचने के लिए पूंसी किस मंडी में ले जाना पड़ता है कि हमारे हां का किसान जो है घंडाफरी का यह थनेगाउ का किसान जो है यहां ते 15 किलोमेटर दूर जो है मनेरी अपने उपारजन को बेचने जाता है यह वहां पर खाद फटी लेजर के क्राय करने लाजा यह तो ऐसे में अगर कोई यहां का जन परितनी और स्टेट कार्ला में क्यों ने लगा सरो तो अति नकसल प्रभावी छेत्र माना जाता है उसका इस्टिमेट नहीं बनाया था जित्ती राथी नहीं तो सर पहले तो वहां का बनाना चाहिए था जंगली जंगल एरिया है प्रधान मंत्री आवास के मकान कितने पास हुए वहां सर पूरे जित्ते मकान है वो पूरे स्टिमेट कितने हुए सर कादला में है कादला में है 25 के लगबाग है 25 के लगबाग पूरे तैयार हो चूक है बन रहे हैं चालू है न पत्चीश लोगों के कशबने ऐ कुछ कर चाम चालू है तो तो ट्रान कर फार मचाल लगबाग है चलो ठीक